आइए आज फिर से आयुर्वेद जो परिचय है उसके इतिहास पे एक नज़र डालते हैं, क्योंकि ये जो टॉपिक है एक तरह से बहुत ही एक तरह से माइंड को उलझाने वाला है और एक तरह से बोरिंग नहीं कहेंगे, इंटरेस्टिंग कहेंगे, क्योंकि जब बात आयुर्वेद की होती है तो बहुत सारे जो भी टॉपिक हैं थोड़े से इंटरेस्टिंग हो जाते हैं, लेकिन बात उलझने की इसलिए हो जाती है क्योंकि एक ही बात को जब दस लोग कहते हैं तो दस तरह से कॉन्सेप्ट जो है उलझ जाता है, अलग-अलग चीज़ें बाहर आती हैं। तो इसलिए मेरे हिसाब से इस टॉपिक को एक बार और समझाया जाना चाहिए था। कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको टॉपिक में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कंफ्यूज कर रही हैं, तो हम नहीं चाहते कि कोई मेरा एक भी स्टूडेंट ऐसा हो जो कि किसी टॉपिक को लेके कंफ्यूज हो, क्योंकि कंफ्यूजन अगर रहेगी तो फिर अगर एग्जाम में क्वेश्चन उसे टपकते हैं तो फिर दिक्कत हो सकती है। कुछ स्टूडेंट्स हैं जिसमें एक स्टूडेंट हैं जिनका नाम हम लेना चाहेंगे, सत्यपाल सिंह। उनकी ये कन्फ्यूज़न है कि आयुर्वेद इतिहास में क्लास में जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं टेस्ट में वो क्वेश्चन अलग तरीके से हैं, एक ही चीज़ को दस लोग कैसे कहेंगे। तो आज इसमें प्रयास करेंगे समझाने का उनको कि कैसे आयुर्वेद में चीज़ें अलग-अलग हो जाती हैं, क्योंकि अलग-अलग कथन आते हैं, अलग-अलग आचार्य अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग तरीके से कहते हैं। कोई किसी चीज़ को किसी तरीके से कह दिया, कोई किसी चीज़ को किसी तरीके से कह दिया। तो एक ही नज़र में हम पूरे आयुर्वेद इतिहास पे नज़र डालते हैं। और ये जो टॉपिक होने वाला है ये आयुर्वेद के प्राकट्य का होने वाला है, क्योंकि हम आपको बता दें कि आयुर्वेद को किसी ने लिखा नहीं, किसी ने बनाया नहीं, इसका प्रकट हुआ था। और प्रकट का मतलब ये हो गया कि किसी के द्वारा इसे प्रकट किया गया। अब इसमें बस एक ही चीज़ निकल के आती है जो है दैव उपदेश। अब दैव उपदेश का मतलब ये हो गया कि देवता ने जो कहा, देवताओं के द्वारा जो उपदेश दिया गया उसके आधार पे चीज़ों का सृजन किया गया। ठीक है, तो आयुर्वेद इतिहास में पूरी तरह से एक ही क्लास में हम इसको समेटने वाले हैं ताकि आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन न रह जाए। कंफ्यूजन न रहने का सवाल उत्पन्न इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि चीज़ों को इस तरीके से समझाया जाएगा ताकि सारी चीज़ें आपके दिमाग में छप जाए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि कभी-कभी कंफ्यूजन क्रिएट इसलिए हो जाता है क्योंकि आपका कॉन्सेप्ट जो है क्लियर नहीं होता है। आयुर्वेद में क्वेश्चन तब तक आप मत सही समझिएगा जब तक किसी आचार्य का नाम, किसी संहिता का नाम मेंशन न हो, और जब मेंशन है तब क्वेश्चन का जवाब जो है सही हो सकता है, मेंशन नहीं है तो उलझने वाला बात हो सकता है। जैसे हम यहाँ पे आपको समझा रहे हैं, पहले ही मैंने बताया कि कॉन्सेप्ट जो है क्लियर होना चाहिए, नहीं कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो चीज़ें समझ से बाहर हो सकती हैं। ठीक है, तो देखते हैं हमने बताया कि टॉपिक जो है आपका है आयुर्वेद का प्राकट्य। तो आयुर्वेद का प्राकट्य का मतलब कि आयुर्वेद का प्रकट हुआ है, इसे किसी ने लिखा नहीं है। तो अगर हम देखें तो इसका प्रमाण जो है दो चीजों से मिलता है। आयुर्वेद उपदेश जो है, जो प्राकट्य है इसका उपदेश के माध्यम से ही मिलता है। और आयुर्वेद का जो उपदेश है, दो माध्यम है उपदेश के, एक जो है दैव उपदेश है और एक जो है लौकिक उपदेश है। दैव उपदेश का मतलब जो देवताओं ने जो उपदेश दिया, और लौकिक उपदेश का मतलब पृथ्वी के लोगों ने जो उपदेश दिया उसके आधार पर। ठीक है, अगर हम देखें तो संहिताओं में एक ही तरह के उपदेश परंपरा का वर्णन है। ज्यादातर क्या है, दो उपदेशों की बात की जाती है आयुर्वेद के अंतर्गत, दैव उपदेश और लौकिक उपदेश। लेकिन संहिताओं में ज्यादातर दैव उपदेश की ही बात कही गई है। जो भी संहिता लिखी गई है, बनाई गई है, उसमें दैव उपदेश की ही बात कही गई है कि देवताओं के उपदेश की ही बात को ज्यादातर मान्यता दी गई है। अगर हम दैव उपदेश के आधार पर बात माने तो ब्रह्मा ने आयुर्वेद की रचना सृष्टि के पूर्व ही कर दी, मतलब कि पृथ्वी का सृजन नहीं हुआ था तभी ब्रह्मा ने आयुर्वेद का निर्माण कर दिया। अब दैव उपदेश के आधार पर देखें तो ब्रह्मा ने या लिखा हो या किसी को सुनाया हो या कहीं से उसका आविष्कार कर दिया हो, कहीं से उसको प्रकट कर दिया हो। ठीक है, तो इस हिसाब से अगर देखें तो दैव उपदेश का आधार बिंदु ये है कि ब्रह्मा जो है वो आयुर्वेद को एक तरह से उन्होंने उसकी रचना की और उसका प्राकट्य जो है सृष्टि के पूर्व ही हो गया, सृष्टि का निर्माण नहीं हुआ था तभी इसकी रचना जो है हो गई थी, ऐसा दैव उपदेश में कहा गया है। आगे अगर देखेंगे तो उसमें एक चीज और निकल के आती है, वो क्या है? वो ये है कि ब्रह्मा ने दक्ष प्रजापति को आयुर्वेद का उपदेश दिया। अगर उसके हिसाब से देखा जाए, दैव उपदेश के हिसाब से देखा जाए, तो सबसे पहले चीज क्या निकल के आता है कि जो आयुर्वेद की रचना ब्रह्मा ने सृष्टि पूर्व कर दी थी, उसको लोकहित में, सृष्टि के हित में उन्होंने सबसे पहले इसके बारे में दक्ष प्रजापति को बताया। किसको बताया? दक्ष प्रजापति को बताया। इनके बारे में बहुत सारी लोकोक्तियां, लोक कहानियां जो हैं हैं जिसमें ये भी बताया गया है कि दक्ष प्रजापति के सिर पर जो है बकरे का सिर जो है जोड़ा गया था, ये भी बात उसमें कही गई है। लेकिन आपको यहाँ भी ध्यान देना है कि ब्रह्मा ने सबसे पहले किसके हिसाब से बताया जा रहा है, ये बताया जा रहा है दैव उपदेश के आधार पर। किसके आधार पर? दैव उपदेश। और दैव उपदेश अब आप, आप अगर बोलोगे कि सर दैव उपदेश का आधार क्या है, तो दैव उपदेश का आधार जो है वो वेद है। वेदों में इनका साक्ष्य मिलता है कि दैव उपदेश में कहा गया है कि ब्रह्मा ने सबसे पहले आयुर्वेद को किसे समझाया? दक्ष प्रजापति को आयुर्वेद का उपदेश दिया।
अब इसी दैव उपदेश के आधार पे पता चलता है कि दक्ष प्रजापति से यह उपदेश जो है अश्वनी कुमारों को मिला और अश्वनी कुमारों से किसे मिला? इंद्र को मिला। ठीक है, यह कौन कह रहा है? दैव उपदेश ये बात बता रहा है कि दैव उपदेश में ये चीज कही गई है। अब हम बात करते हैं लौकिक उपदेश की। देखिए दैव उपदेश में डायरेक्ट ये चीज किस पे कहा गया है? ब्रह्मा को। किसने? ब्रह्मा ने आयुर्वेद की रचना की। कब? सृष्टि से पूर्व, सृष्टि रचना से पूर्व ही जो है आयुर्वेद की रचना हो गई। उसने, ब्रह्मा ने, भगवान ब्रह्मा ने यह उपदेश जो है दक्ष प्रजापति को दिया। दक्ष प्रजापति से अश्वनी कुमार को और अश्वनी कुमारों से यह शिक्षा जो है इंद्र को मिली। अब इंद्र तक की बात तो समझ में आ रही है, उसके बाद से सारा जो कॉन्सेप्ट है कंफ्यूजिंग है, क्योंकि अलग-अलग संहिताएं जो अलग-अलग आचार्यों ने लिखी है तो अपनी रुचि के हिसाब से जिनको वो मानते थे उन्होंने उनको अग्रणी रख दिया। आगे देखते हैं, अगर लौकिक उपदेश में आ जाते हैं, अब दैव उपदेश की बात खत्म हो गई, चाहे वेद की बात कहेंगे चाहे किसी आधार पे, तो अब लौकिक उपदेश की बात करते हैं। इसमें कहा गया है, अब इंद्र से देखते हैं, क्योंकि ये जो है लौकिक उपदेश में ये चीजें जो हैं उस हिसाब से चली, कहाँ तक? इंद्र तक। उसके बाद से क्या हो गया, इंद्र के बाद से कॉन्सेप्ट जो है बदल गया। लौकिक उपदेश में कहा गया कि इंद्र से आयुर्वेद की शिक्षा जो है किसे मिली? भारद्वाज को। और भारद्वाज ने यह शिक्षा किसे दी? अंगिरा आदि ऋषियों को दी। किसे दी? अंगिरा आदि ऋषियों को, जिसमें आत्रेय भी ऋषि थे। भारद्वाज ने यह शिक्षा किसको दी? आत्रेय को भी दी और अंगिरा आदि ऋषि कुछ, मतलब कि हम ये नहीं कह सकते हैं कि बस भारद्वाज ने डायरेक्ट आत्रेय को यह शिक्षा दी, ऐसा नहीं है। भारद्वाज ने अंगिरा को भी शिक्षा दी, लेकिन अंगिरा का नाम ज्यादा नहीं आता है, अंगिरा ऋषि का नाम ज्यादातर पॉपुलर हुआ किसका? आत्रेय का, क्योंकि आत्रेय जो थे भारद्वाज से शिक्षा पाने वाले में सबसे प्रमुख महर्षि थे। ठीक है, तो लौकिक उपदेश में क्या कहा गया, इंद्र से भारद्वाज को शिक्षा मिली, भारद्वाज ने अपने कुछ ऋषियों को शिक्षा दी जिसमें अंगिरा का भी नाम है, लेकिन मुख्य जो है वो आत्रेय थे। ठीक है, अब आत्रेय की बात करते हैं, ये लौकिक उपदेश की बात की जा रही है, दैवी उपदेश की बात नहीं की जा रही है। ठीक है, आत्रेय के छह शिष्य हुए। आत्रेय के कितने शिष्य हुए? छह शिष्य, जिसमें अग्निवेश, भेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित और क्षारपाणी। ठीक है, इसमें छह शिष्य किसके हुए? आत्रेय के। अग्निवेश, भेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित और क्षारपाणी। क्षारपाणी को लेकर के आत्रेय के छह शिष्य थे, लेकिन सबसे ज्यादा जो शिष्यों में सबसे बुद्धिमान जो शिष्य थे वो थे अग्निवेश। माना यह जाता है कि उस समय जब भारद्वाज जो आत्रेय थे, किसके शिष्य? आत्रेय जो से शिष्य नहीं कह सकते हैं, भारद्वाज ऋषि जो थे उन्होंने आत्रेय आदि महर्षियों को, वो भी ऋषि थे, उन्हें शिक्षा दी। और आत्रेय के छह शिष्य हुए, उसमें अग्निवेश जो थे सबसे बुद्धिमान थे। तो उन्होंने क्या किया, अब ये चीज आप दिमाग में रखिएगा, सबसे पहले सृष्टि में सबसे पहले जो संहिता जो बनी, जो संहिता लिखी गई, वह संहिता थी अग्निवेश की, जो आत्रेय के शिष्य थे। आत्रेय के छह शिष्यों में सबसे प्रमुख शिष्य जो थे वह अग्निवेश थे, और अग्निवेश ने सबसे पहली संहिता लिखी अग्निवेश तंत्र। ठीक है, आगे चलते हैं, चीजों को समझते जाइएगा। आगे अगर देखेंगे तो अग्निवेश की संहिता को चरक और दृढ़बल ने प्रतिसंस्कार किया। अग्निवेश ने अपनी संहिता का निर्माण कर दिया था, अग्निवेश ने अपनी संहिता का निर्माण कर दिया था, लेकिन अग्निवेश के बाद दो लोगों का नाम आता है, एक आते हैं चरक और एक आते हैं दृढ़बल। इन्होंने उसका प्रतिसंस्कार किया, मतलब कि उसको पुनः फिर से निर्माण किया, उसकी रचना की, उसमें चीजों को जोड़ा या सही तरीके से क्रमबद्ध किया। ठीक है, प्रतिसंस्कार किया किसने? चरक और दृढ़बल ने। और वही जो चरक और दृढ़बल ने अग्निवेश संहिता या तंत्र को संजोया, प्रतिसंस्कार किया, उसे ही बाद में नाम दिया गया चरक संहिता। क्या नाम दिया गया? चरक संहिता, जो इस समय आधुनिक में सबसे लोकप्रिय संहिताओं के अंतर्गत आती है, जिसमें औषधि का ज्ञान ज्यादातर समाहित किया गया है। ठीक है, तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि चरक संहिता, ऐसा प्रश्न भी नहीं आएगा, चरक संहिता किसने लिखा, ऐसा नहीं प्रश्न आएगा। यह प्रश्न हो सकता है कि चरक संहिता के प्रतिसंस्कर्ता कौन थे, ऐसा प्रश्न हो सकता है कि चरक संहिता के प्रतिसंस्कर्ता कौन थे, तो चरक संहिता के प्रतिसंस्कर्ता स्वयं चरक थे। ठीक है, स्वयं चरक थे। लेकिन अगर ऐसा हो कि अग्निवेश संहिता या अग्निवेश तंत्र के प्रतिसंस्कर, प्रतिसंस्कर्ता कौन थे, तो वह थे चरक और दृढ़बल। ठीक है, दो लोग थे। अब संहिताओं का निर्माण देखिए, अब ऐसा नहीं है कि जो भारद्वाज, जो आत्रेय थे, आत्रेय के जो छह शिष्य थे उसमें बस अग्निवेश ने ही संहिताओं का निर्माण किया। आत्रेय के जो छह शिष्य थे उसमें जो अन्य पांच जो शिष्य बचे थे अग्निवेश के अतिरिक्त, तो उसमें भेल थे। तो भेल ने जो भेल संहिता लिखी उसका ज्यादातर उल्लेख होता है, भेल की भेल संहिता का उल्लेख है, लेकिन यह आधुनिक समय में खंडित है, कई पार्ट में है और कई चीजें जो है इसकी अनुपलब्ध है, पूरी तरह से भेल संहिता हमारे पास नहीं है।
सॉरी, फिर जतुकर्ण, पराशर, क्षारपाणी, इन्होंने भी अपनी अलग अलग संहिता लिखी। जतुकर्ण, पराशर, क्षारपाणी की भी अलग अलग संहिता थी, लेकिन आधुनिक काल में यह अनुपलब्ध है, है ही नहीं। इसका न साक्ष्य है न प्रमाण है, कुछ चीज़ें हमारे पास नहीं हैं। बस भेल के बाद हारित जो हैं उन्होंने हारित संहिता लिखी, कई जगह हारित संहिता का उल्लेख है, यह इस समय आधुनिक में उपलब्ध भी है। तो आपके दिमाग में क्या रखना है कि आत्रेय के जो छह शिष्य थे उसमें भेल, अग्निवेश और हारित, उनकी संहिताएं उपलब्ध हैं, लेकिन भेल की भी जो संहिता उपलब्ध है वह खंडित है, कुछ ही पार्ट जो है है, बाकी सारी चीज़ें अनुपलब्ध हैं। बाकी जतुकर्ण, पराशर और क्षारपाणी की जो संहिताएं हैं अनुपलब्ध हैं, हमारे पास नहीं है। आगे चलते हैं, आगे हम देखते हैं चरक संहिता की बात करते हैं। अगर चरक संहिता की बात करेंगे तो इसमें भी कुछ चीज़ें निकल के आती हैं जो कि भिन्न हैं, उसे भी समझना जरूरी है। जैसे चरक संहिता के एक स्थल पर, चरक संहिता के एक स्थल पर भारद्वाज का नाम नहीं है। मतलब अभी तक यह बताया जा रहा था कि इंद्र से डायरेक्ट जो है भारद्वाज को ज्ञान मिला, भारद्वाज ने अंगिरा को और आत्रेय को ज्ञान दिया। आत्रेय प्रमुख ऋषि थे जो भारद्वाज से शिक्षा पाते हैं, लेकिन चरक संहिता संहिता में जाकर के उनका नाम ही उड़ा दिया जाता है। चरक संहिता में भारद्वाज का नाम ही हटा दिया जाता है, वहां पे भारद्वाज का नाम नहीं मिलता है, वहां पे डायरेक्ट नाम मिलता है कि इंद्र से आत्रेय ने शिक्षा ली। किसने ली? इंद्र से वह जो शिक्षा मिली किसे मिली? आत्रेय आदि महर्षियों को मिली आयुर्वेद की शिक्षा। ठीक है, ये चीज दिमाग में रखिएगा। ये कौन कह रहा है? चरक संहिता कह रही है कि चरक संहिता में भारद्वाज को शिक्षा इंद्र से नहीं मिली, चरक संहिता में आत्रेय को कहा गया है कि इंद्र से डायरेक्ट आत्रेय को शिक्षा मिली। ठीक है, आगे जब चलेंगे सुश्रुत संहिता की बात करेंगे तो सबसे संहिता जो पहली संहिता आपको बताई गई कौन थी? अग्निवेश ने जो रचना की। फिर उसके बाद से चरक संहिता का बात आता है, तब आते हैं सुश्रुत संहिता, जिसमें एक जगह पे स्थान पे साफ साफ वर्णन है कि काशी के राजा दिवोदास, काशी के राजा दिवोदास, सुश्रुत इनको धन्वंतरी मतलब कि धन्वंतरी के प्रारूप मानते थे, इनका प्राकट्य हुआ था ऐसा मानते थे। तो साफ साफ लिखा है कि काशी के राजा दिवोदास जो धन्वंतरी हैं, जब वनप्रस्थ थे, वानप्रस्थ का मतलब क्या है, वह जब जंगल में रहते थे, मतलब ऋषियों को शिक्षा दीक्षा देते थे, सिखाते थे, तो आश्रम में विराजमान थे। साफ साफ लिखा है कि काशी के राजा दिवोदास धन्वंतरी जब वानप्रस्थ आश्रम में विराजमान थे तो ऋषि चर्चा में, ऋषि चर्चा में उनके पास जो ऋषि उपस्थित थे उसमें नाम था औपधेनव का, वैतरण का, औरभ्र का और पौष्कलावत का, करवीर का, गोपुरक्षित का और सुश्रुत का। ये सारे नाम उल्लेखित हैं कि राजा दिवोदास जब वनप्रस्थ थे और वहां पर ऋषि चर्चा कर रहे थे, ऋषि गोष्ठी कर रहे थे, तो उसमें जो ऋषि थे औपधेनव थे, वैतरण थे, औरभ्र थे, पौष्कलावत थे, करवीर्य थे, गोपुरक्षित थे और सुश्रुत थे। इनको वो शिक्षा दे रहे थे, ऐसा सुश्रुत संहिता में उल्लेख है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अब सुश्रुत संहिता में साफ कहा जाएगा कि धन्वंतरी ने शिक्षा इंद्र से पाई और धन्वंतरी से फिर सारे ऋषियों को शिक्षा दी गई। आगे अगर चलेंगे तो कुछ चीज़ें और निकल के आएंगी। अगर अन्य संहिता की बात करेंगे तो आता है नाम फिर काश्यप संहिता की। किसकी बात आती है? काश्यप संहिता की। जब काश्यप संहिता की बात करेंगे तो काश्यप संहिता में विमान स्थान पर साफ-साफ उल्लेख है। काश्यप संहिता में विमान स्थान पर साफ-साफ उल्लेख है कि ब्रह्मा ने दक्ष को आयुर्वेद की शिक्षा दी, आयुर्वेद का ज्ञान दिया। दक्ष से अश्वनी कुमार ने यह शिक्षा पाई, अश्वनी कुमार से इंद्र ने। अब ये लिखी हुई है संहिता किसकी? काश्यप की, इसलिए काश्यप ने अपना नाम ऊपर रखा। वो कहते हैं कि अश्वनी कुमारों से शिक्षा मिलती है इंद्र को और इंद्र से शिक्षा मिलती है कश्यप को, वशिष्ठ को, अत्रि को और भृगु को। ठीक है, ऐसा कहाँ कहा गया है? कश्यप संहिता में। और प्रत्यक्ष प्रमाण हेतु विमान स्थान आप देख सकते हैं, जो विमान स्थान है कश्यप संहिता में, वहां पे साफ-साफ उल्लेखित है कि ब्रह्मा से दक्ष ने, ब्रह्मा से दक्ष ने आयुर्वेद की शिक्षा प्राप्त की, दक्ष से अश्वनी कुमार ने, अश्वनी कुमार से इंद्र ने, इंद्र से भार, इंद्र से कश्यप ने, कश्यप वशिष्ठ ने, वशिष्ठ से अत्रि और भृगु ने। तो हम एक जगह लिख सकते हैं कि इंद्र से शिक्षा पाने वालों में सबसे पहला नाम कश्यप का आता है, फिर आते हैं वशिष्ठ, फिर आते हैं अत्रि, फिर आते हैं भृगु। लेकिन समूह में अगर बोलेंगे तो हम कह सकते हैं कश्यप, वशिष्ठ, अत्रि और भृगु ने इंद्र से शिक्षा प्राप्त की। ऐसा कौन कह रहा है? काश्यप संहिता कह रही है। फिर नाम आता है अष्टांग संग्रह का। अष्टांग संग्रह के सूत्र स्थान एक में साफ-साफ वर्णन है। इसमें आत्रेय को आगे कर दिया जाता है, आत्रेय को अग्रणीय माना जाता है और धन्वंतरी को कहाँ कर दिया गया? बाद में। ऐसा अष्टांग संग्रह कह रहा है। तो आत्रेय आगे हैं, उसके बाद से यह कहा गया कि आत्रेय से शिक्षा किसे दी जाती है? धन्वंतरी को। धन्वंतरी से शिक्षा किसे दी जाती है? भारद्वाज को। भारद्वाज से शिक्षा किसे मिलती है? निमि ऋषि को। निमि से शिक्षा किसे मिलती है? कश्यप को। और कश्यप से शिक्षा किसे मिलती है? इंद्र को। ठीक है, अब बताइए, एक तरह से उलझने वाली बात हुई कि नहीं, लेकिन बात स्पष्ट है, जिसने जो कहा है उसकी बात को उसी के अंतर्गत पढ़ा जाए तब कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, चीज़ें उलझने उलझेंगी नहीं। ये बात आप किस में पढ़ेंगे? अष्टांग संग्रह में पढ़ेंगे। और अष्टांग संग्रह लिखा किसने? वाग्भट ने। तो वाग्भट ने जो बात कही है वो वाग्भट की बात के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। सुश्रुत ने जो बात कही वो सुश्रुत के अंतर्गत पढ़ेंगे। कश्यप ने जो बात कही कश्यप के अंतर्गत पढ़ेंगे। चरक ने जो बात कही चरक के अंतर्गत पढ़ेंगे। लेकिन मिला जुला के बात यह होती है कि जो दो उपदेश हैं, जिसमें दैव उपदेश की बात की गई और एक लोक उपदेश की बात की गई, तो इन दोनों में इन दोनों में जो चीज़ें निकल करके आ रही हैं वह साफ साफ निकल के आ रही हैं कि इनका जो है दैव उपदेश पे ज़्यादातर जो लोग हैं उनका फोकस था, और यहाँ पे अष्टांग संग्रह में आते आते चीज़ों को पूरी तरह से कन्वर्ट कर दिया गया, जिसमें आत्रेय को सबसे आगे माना गया। आत्रेय से धन्वंतरी को, धन्वंतरी से भारद्वाज को, भारद्वाज से नेमी को, नेमी से कश्यप को, कश्यप से इंद्र को, ठीक है। आप ऊपर वाला देखिए तो पूरी तरह से भिन्न है। तो इस तरह से आयुर्वेद में चीज़ें जो हैं अलग अलग चेंज हुई, चीज़ें बदली। तो आयुर्वेद के प्राकट्य में ये सारी चीज़ें ऐसे ही हैं, ठीक है। और यदि ये क्लास आप YouTube पे देख रहे हो तो ऐसी बहुत सारी क्लासेस जो हैं डिटेल में हमारे ऐप पर आयुर्वेद फार्मासिस्ट के अंतर्गत बताई जा रही हैं। कॉन्सेप्ट को क्लियर रखने का प्रयास हमारा रहता है, कोई भी चीज़ उलझनी नहीं चाहिए, एक भी स्टूडेंट डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, ऐसा हमारा प्रयास रहता है। और दूसरी चीज़, जो भी स्टूडेंट अभी भी कॉन्सेप्ट में क्लियरिटी नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं, उनके लिए हम क्या करेंगे, जो 50 टेस्ट आपको दिए गए हैं उनको हम यहाँ पे लेके आएंगे और फिर बताएंगे कि जो थियरी की क्लास थी उसमें जो चीज़ें पढ़ाई गई और जो ये जो क्लास है इसमें जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं, सारी चीज़ों में समानता कैसे है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर वीडियो इंपॉर्टेंट लगती है और अगर आप यूट्यूब पे क्लास अटेंड कर रहे हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने AyurBhaskar क्लासेस ज्वाइन नहीं की है तो क्लास को ज्वाइन कीजिए।